उमेदवार ही नहीं, चुनाव में हर मतदाता इंपोर्टन्ट होता है, चुनाव में बूथ लेवल का कारकरता भी इंपोर्टन्ट होता है, कैंडिडेट भी उतना ही महत्वपुन होता है, और इसलिए ये कह देना, तो और किसी का महत्वप नहीं होता है, ये वरना इतना आज हमारे हाँ दुर्भाग्य से, शब्तों के प्रती जो कमिट्मेंट होना चाहिए, वो एक प्रकार से लग रहा है कि तो चलते का नामगाडी कुछ भी बोलतों, कहीं पर भी बोलतों, कोई जिम्मेवारी नहीं, अब आप देखा होगा इन दिनों, एक नेता जी के पुरान अब देर सारे वीडियो बाजाय में भूम रहे हैं, और उनके एक विचार से दूसरा विचार के तना कॉंट्राडिक्टर ही है, अब लोग एक साथ देखते होगा, अरे, यह आदमी एक तना हमी मुरग बनाता था, अभी मैंने एक नेता का बाशन सूना, उन्होंने कहा, ए मुझे बाज कहेंगे, कि मैं एक जटके में गरीबी हटा दूँगा, तो देश होता है, यह क्या बोल रही, तो मुझे लगता है, पॉलिटिकल डिडर्शिप की क्वेस्टेनिबल होती जा रही है, ऐसे मैं प्राण जायरू वचन न जाय है, यह महान परंपरा से हम निकले ह हुआ, मैं मानता हूँ एक नेताहूंने ओनर्शिप लेनी चारे, हुआ है, जिम्मावरी लेनी चाहिए, है मैं जो बोल रहा हूँ मतल Hope और जब ownership लेते हैं तो देश को बरोसा होता है आज आप देखिए कि हम जो बात कहते हैं उस पर लोगों का बरोसा है तिन सो सत्तर हटाओंगा धले हमें पार्टी का जन्म हुआ तब से हम कह रहे था है मारे शांबर साथ मुखर जी ने बलिदान दिया था लेकिन हम उस पर पक्के मन से लगे हुए थे जब मेरा मोका आया मैंने पूरी हिम्मत दिखाई तिन सो सतर गई और आज जे कहिमु कश्मीर का भागे बदल गया कि तीन तलाग कितने ही चीजों से गुजरा कि पुलिटिकल लीडर सिफ डर गई लोगों को रहा भी इनके प्रक्या फरोसा करें यह तो एक बार एक बोलते हैं दूसरे लोगों का फरोसा तब बनता है यार यह खुद खड़े रहेंगे यह खड़े रहेंगे और जाना भी ह तो जिम्मेवरी लेकर के जाएगे कि यह था मैं सोचा था नहीं कर पा रहा हूं मैं जा रहा हूं वापिस लेकिन भरोसा बहुत बड़ी तापत होती है और भारत जैसे देश में यह भरोसा को मैं अपनी जिम्मेवरी मानता और इसलिए मैं बार-बार गारंटी यह कहता हू झाल झाल